किप्तो करेंसी को लेकर के पिछले दो दिनों में कई सारी ऐसी मुश्किलें आ रहे हैं कई सारी ऐसी खबरें आ रहे हैं जिसने पूरी दुनिया में इसको चर्चा के केंदर में बना दिया है पिछले दो दिनों में आये भुचाल ने डिजिटल करेंसी इसको बुरी तरह से प्रहावित किया है और ज्यादा तर डिजिटल कोईंस को भारी नुकसान हुआ है लेकिन एक टोकन ऐसा है जिस पर गिरावाट का सबसे ज्यादा असर हुआ टेरा लिवना इसकी वैल्यू इतनी तेजी से गिरी कि दुनिया की सबसे बड़ी क्रिप्टो एक्सचेंज बिनांस ने टेरा लिवना को अपने प्रोजेक्ट से ही बाहर कर दिया 24 घंटों के भीतर इस क्रिप्टो करेंसी की वैल्यू 99% तक गिर गई जिसके वीज़े से दुनिया भर में जो टेरा की इंवेस्टर्स हैं उनको लाखो डॉलर का चूना लगा लूना को डी लिस्ट करने की घोशना तक ही बात नहीं था मिए क्रिप्टो एक्सचेंज ने घोशित किया कि वो टेरा लूना के लिए क्रॉस और आईसोलेटेड मार्जिन के पेर्स स्पाट ट्रेडिंग पेर्स को भी खतम कर रहा यानि की सीधे अर्थों में बैनांस ने प्रेटफॉर्म से टेरा को बाहर कर दिया है लेकिन इसका मतलब है क्या और एक निवेशक के तौर पर आपको क्रिप्टो की दुनिया को क्यों समझना जरूरी है आज मनी मंत्र का यही विशा है और हमारी स्क्रीन्स पर जो नंबर्स फ्लैश होंगे आप इस कारिक्रम का हिस्सा बन सकते हैं अपने सवाल जो क्रिप्टो से जुड़े हुए है क्रिप्टो निवेश से जुड़े हुए है वो सवाल आप इस कारिक्रम में रख सकते हैं अगले आधे गंटे हमारे एक्सपर्ट्स आपके साथ रहेंगे और आपके सवालों का जवाब देंगे हमारे साथ दो एक्सपर्ट आज आपके साथ जुड़ रहे हैं रुचिर पारिख जो की क्रिप्टो एक्सपर्ट है आप क्रिप्टो एंथुजियास्ट कह सकते हैं उनको दुबई से जुड़ना है रुचिर बहुत-बहुत धन्यवाद वक्त निकालने के लिए मेरी आवाज में आप सभी का स्वागत और आज का जो हमारा फोकस है वो क्रिप्टो की जो पूरी की पूरी दुनिया है उसको समझना बहुत जरूरी है क्योंकि एक ऐसा एसेट क्लास जिसमें लोग जल्दी पैसे बनाने के लिए आते हैं और खास दोर पर जो युवा है वो बहुत ही ब पूरी दुनिया भर में अभी एक तरह से तबाही का माहौल है माहौल है मैं कह रहा हूं थोड़ा सा में एक्स्प्लेइन कीजिए कि यह इसके पीछे की वजह क्या है क्यों इतनी बड़ी गिरावट दिखाई दे रहे है कि पिछले एक महिने में 800 बिलियन डॉलर्स लोगों एंडिये वraf बने एक यह घंशू से पास हो रहा है है. So obviously, when digital currency नहीं पर इन्वेस्ट हो रहे है, for an example, के श्री लंका में इन्वेस्ट हो रहे है, Ukraine में इन्वेस्ट हो रहे है digital currency, किसी ना किसी मोल्ड पे. जब ये digitale currency इन्वेस्ट होता है, तो digital currency एक आम इंसान को जरुरत में तो नहीं आता है. so obviously तब बड़े इंवेस्टर्स विड्रॉ करते हैं जब यह विड्रॉल्स हो रहें so there are heavy withdrawals which is happening from the crypto industry that is one of the major reason why the market is crashing it down and it is a momentary thing ठीक है और अब हम दाता हैं कि बीता हफ्ता क्यों रहा और क्यों यह सुर्खियों में हो और हम लोग क्यों इस पर चर्चा कर रहे हैं जो बीता हफ्ता है वो cryptocurrency के लिए काफी खराब रहा निवेश्कों के 800 अरब से ज्यादा डॉलर से ज्यादा डूब चुके टेरा USD पूरी तरह से बरबाद ग्राफिस के जरी हम बताने कि आपको कोशिश करें प्लीज अगर ग्राफिक्स चला सकते हैं तो चला दें इस पर आधारी जो crypto coin लोना है उसके भाव जीरो हो गया है stable coin में गिरावट के बाद bitcoin में भी इस पर असर दिखाई दिया 30,500 डॉलर के स्थर पर यह स्पस्ट दोर पर दिखाई दिया बीते एक हफ़ते में broker coin base के share 50% तक तूट गए Hong Kong की हुवबी technology और BC technology group में भी एक हफ़ते में 20% गिरावट आई और इस बीच जो coin market cap के आँक्रे हैं वो बताते हैं कि बीते महिने cryptocurrency में market value में 800 billion डॉलर के गिरावट हुई और यही वज़ा है कि एक panic का माहौल इस वक्त दिखाई दे रहा है USD coin, Tether, Binance USD को जैसे popular stable coins हैं जो US dollar से जुड़े हुए हैं हम आपको वो भी समझाएंगे कि इसका मतलब क्या है USTD, Terra, Yuna भी इनी stable coins में से है जिने सुरक्षित माना जाता है लेकिन Terra Lina की कहानी ने पूरी दुनिया को चौका दिया वजीर X के जो Vice President साब है Mr. Menon उनके पास में जाना जाता है Mr. Menon ये stable coin जो चीज है वो थोड़ा सा हमें समझाएं कि होता क्या है क्योंकि लोगों के लिए ये एक विश्वास का खेल है और stable coin कहा जाता है लेकिन हमने ये देखा कि बिल्कुल stability ने दिखाए दिलूना थांक यू अजय जी मुझे बुलाने के लिए तो इफ आइजी समझाने की कोशिश को करूँ तो crypto currencies हम लोग जानते हैं ये बहुत बॉलटाइल है तो stable coins ऐसी coins है आइड टो टाइडिशम्ना से सदु है आइड दो टाइड तो अब इस थांध यह इसलिए बनाया गया है because it is pegged to a real world price इसका real world asset इसका price इतना fluctuate नहीं होता जैसे अपना traditional cryptocurrencies fluctuate होता है तो the idea of a stable coin is that आप cryptocurrencies में easily घुष सकते हैं you can invest in cryptocurrencies through stable coins and their value remains relatively stable अभी stable coins में भी दो types होते हैं that those are pegged to real world assets जैसे मैंने समझाया था US dollar, oil or gold जैसे the other types of stable coins are algorithmic stable coins those are backed by an algorithm or a computer program now those are the latest innovations that have happened in the world of cryptocurrencies they are pegged to an algorithm so that that in a nutshell is what a stable coin does आप cryptocurrencies cryptocurrencies जैसे bitcoin and all that आप खरीच सकते हैं through a stable coin and its value remains relatively fixed that is what it is supposed to do in the real world रूचिर लेकिन ये जो मिस्टर मैनन कहे रहे हैं कि volatility बहुत ज्यादा है crypto की दुनिया में ऐसा क्यों है क्योंकि जब भी निवेशक निवेश करने के बारे में सोचता है तो volatility बहुत बड़ा factor होता है तो थोड़ा सा अगर आप हमें crypto की दुनिया को समझा पायां कि इतनी ज़्यादा volatility cryptocurrency की दुनिया में होती क्यों है मैं आपको ये चीज़ एक नॉर्मल example के साथ समझाओंगा like 1992 में जब इंडिया में stock market start हुआ था तो stock market जब initial phase में था तो obvious की volatility बहुत ज़्यादा थी करोड़ों लोग जूड़ते जा रहे है invest कर रहे है विड्रॉल कर रहे है they are tasting it down now when we talk about the world market okay economical standard की साथ सबसे अगर बात करते है so there are maybe 80% of the people who are investing just because मुझे किसी ने बताया है का आज एक रुपे का दा में जो कल पांच रुपे होने वाला है people are not aware what is crypto itself यह खाली ट्रेड हो रहा है तो लोग यह समझ रहे है कि मेरे को एक रुपे का पांच रुपे बनाना है पर वो पांच रुपे का एक रुपे भी बन सकता है वो लोग नहीं जानते cryptocurrency की volatility is because everybody is like लोग बहुत सारी चीज़े promise करते है जब एक crypto token launch crypto coin launch होता है वो टाइम पर लोग वो समझते नहीं है people never check like हमेशा यह जानना जरूरी होता है जैसे राके जुन जुन वाला जी ने कभी ऐसे बताया था कि what are the underlying asset into the crypto so actually crypto में underlying asset is the technology that is what it is the major role okay so जब एक business चलेगा तब cryptocurrency should move crypto is a by-product actually ऐसा होना चाहिए stock is a by-product fine any company so actually मैं ऐसा होना चाहिए कि लोगों को यह जानना चाहिए कि यह cryptocurrency उसका back business क्या है what it is doing why it is doing why it is going out what are the certain fintech solutions they are providing for an example if they are backed by the blockchain then blockchain में किस तरीके से उन्होंने real project को ecosystem में use किया हुआ है like simple words में crypto is something which is useful into the ecosystem as part of the utility and utility के बेस्टे अगर बात करते है जब inward or outward rotation होता है into the ecosystem तब जा के crypto घुम रहा है मलब in short आपका रुपे घुम रहा है आपका रुपे जब गूमता है तब वो volatility देता है so that should be the proper way अभी लोग ऐसे ही invest किये जा रहे so awareness is a very big thing रुचिर पिल्कुल ऑनलाइन हम लोग live program कर रहे है जाइपूर से रुचिर हमारे साथ आचुके है और उनका सवाल लेते हैं नमस्कार रुचिर आप मेरी आवाज सुन पा रहे है रुचिर मेरी आवाज आघे आपको आरी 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 है शुबम जी नमस्कार आपको मेरी आवाज मिल रहे है जाइपूर से आप मेरे साथ है सवाल किजी अपना जी सर जैसे ये जोग श्टेर बजार में इंवेस्ट करते हैं और क्रेप्टो करेंसी में जैसे कोई जना अगर अपना अपना चाहता है तो सर उसे क्या करना चाहिए सर और सर आपके प्रोग्राम बहुत अच्छा है सर इसको आप रिपीट करें और मार्केट जिस दीद आपका शाम को आठा था सर उसको भी चालू करें आपकी तो इन्फरमेशन प्रोग्राम है इनको सर दो सर तीन बार रिपीट करें सर लोगों को सर अवेरनेश मिलेगी सर बहुत धन्यवाद शुभम मैं अपनी एडिटोरियल टीम तक ये बात जरूर पहुचा दोगा आपकी जो रिक्वेस्ट है रोचिर या आप लेना चाहेंगे सवाल या फिर मिनन साब कोई भी इसको किन चीजों का ख्याल रखें स्टॉक मार्केट में तो हम लोग जाते हैं अजय जी आपको तो अपना नया क्रिप्टो शो चालो करना चाहिए आपके इतने फैंस हैं बट कमिंग बाक तो दो क्वेस्टिन एक आपको यह समझना चाहिए कि अगर आप स्टॉक मार्केट को वालताइल समझते हैं तो क्रिप्टो करणसी से कहीं ज्यादा वालताइल है तो पिछले दो-तीन महने में अगर आप देखें तो स्टॉक मार्केट शोक मूवड अपन डाउन In the US itself, Netflix, जो सबसे बड़ा, you know, entertainment stock कहा जाता है, that is down by 70%. और हम लोग को मालम है कि, you know, AMC और game stock जैसे stocks, stocks उपर नीचे जाते रहते हैं. और ज़्यादा दूर देखनी की जुरुरत नहीं है, हमारे NSE और BSE में भी बहुत penny stocks हैं, जो उपर नीचे जाते रहते हैं. तो, you know, as an investor, हम लोग को मालम है कि, these stocks are very volatile. For example, I am talking about penny stocks now. और उसमें साब्धानी से जाना चाहिए. Now, coming back to how to invest in crypto, see, crypto को पहले आपको ये पता होना चाहिए कि, it is a very, very volatile, you know, segment of securities, investment, correct. And the other reason for volatility is that it is open 24-7. कभी बंद नहीं होता. जैसे अपने BSE और NSE Sundays को बंद होते हैं, crypto markets are never shut. And they are on 24-7. और कहीं भी news कहीं भी चाहा सकता है. जैसे, you know, it can happen, something can happen in Antarctica. It's a very vague example. But it will affect the crypto market immediately. So, the volatility is an inherent characteristic of the crypto markets. So, आपको अगर वोलेटिलिटी पसंद नहीं है, तो आप इसमें जरूरू कभी मत अंदर आना चाहिए. Now, the other thing that you have to understand, as Ruchir said, is that आपको, what you have to do is understand what the project is all about. What Bitcoin does, what Ethereum does, what any token does. हम लोग, हम लोग ये समच, कई, कई इन्वेस्टर ये सुचते हैं कि ये हम लोग, you know, जितना जल्दी पैसा बना सकते हैं, you know, that is, that is become, get rich scheme बन गया crypto, which is not the case. It is just another asset class. आपको systematically invest करना है, over a period of time, in good projects, और पांस से दस साल का time horizon लेके चलना है, in good projects. और, you know, and all of us know that out of every, and आपको ये भी, you know, keep in mind that every, most crypto projects now are experiments. आपको ये भी, you know, you have to have the, the जिगर to take failure of experiments. आपने एक चीज़ कही कि जो निवेश के golden rules हैं, वो crypto को दिनिया पर भी लागू होते हैं, आपको asset में investment करने से पहले, asset class को समझना बहुत जरूरी है. जिस तरह से share market में fundamentals और technicals काम करते हैं, उसी तरह से crypto की दुनिया को भी fundamentally समझना होगा, उसके बाद technically समझना होगा, और समझने के बाद, ये भी समझना होगा कि चूकई का, इसका ecosystem इतना बड़ा है, कि दुनिया के किसी भी कोने से किसी भी वक्त कोई भी investment की call ले सकता है, त आप जैसे लोग जो कि crypto की दुनिया से जुड़े हैं, आप लोग कैसे defend करेंगे? जिनने कभी ऐसे बताया था के, what are the underlying asset into crypto? So, ये जो सवाल है, ये सवाल में ही जवाब है, because underlying asset into an IT company. So, crypto is nothing else, it is, it is equally an IT company. जब crypto जब launch होता है, मैंन जी ने जब बताया के, जब volatility रहती है, projects कौन से होने चाहिए, so it is absolutely right, so cryptos are back with the projects and the projects are based on the technology. So, into the crypto, the underlying assets are the technology, that's what it is important. So, जब हम technology की बात करते हैं, जब हम asset class की बात करते हैं, तो ये crypto is just another investment instrument into the market. मैंन साब, मैं आप से अगर कुछ डिरेक्ट सवाल कर पाऊं, चूकि आप एक exchange है, जैसे हम BSE और NSE की बात करते हैं, तो crypto के लिए वजीर-X एक exchange है, थोड़ा साब मुझे बताईए कि बीते कुछ महीनों, बीते एक महीने में वजीर-X पे जो वॉल्यूम्स हैं, क्या उसमें बहुत जादा गिरावाट आई है इस उथल-फुथल के वज़ज़ से? इंडिया is a very unique country in the sense of crypto regulations, आजय जी. तो पिछले बज़ट में, finance minister ने कुछ नया रूल्स डाले हैं for the crypto industry, तो उसकी वज़ज़ से, from 1st of April, we have definitely seen a slide in volumes, तो there is a 30% tax, which we are okay with, but the problem is a 1% TDS, तो the 1% TDS, you know, affects day traders directly, इसकी वज़ज़ से, हम लोग का volumes have come down dramatically, now on top of that, now you are having all these global effects, you know, rising interest rate, you know, rising inflation, जिसकी वज़ज़ से interest rates are rising, so generally global indices, not only crypto, global markets are on a downturn, but we have been very badly affected in the sense, we have been reflected, it's reflected all over the world, crypto markets are down by 30%, तो इंडिया में भी वही हालत है. तो मिलन साब, एक supplementary सवाल ये भी है, कि लोग फिर दुबई की तरफ रुख क्यों कर रहे हैं, हमारे रुचे साब दुबई से हैं, दुबई में ऐसा क्या है ecosystem में, कि वो एक financial hub बनता जा रहा है, cryptocurrency के लिए, और भारत से वजीरेक्स जैसी बड़े exchanges भी अब दुबई की और जाने की, मतलब एक तरह से जाई चुके हैं, नहीं, बलकुल नहीं, वजीरेक्स is based out of India, we are made in India, made for India, और India is one of the largest going crypto markets in the world, तो हम लोग को, we have a hands full, trying to win the India market, but it's a very interesting question, अपजे पूजा आजे जी, the issue is regulations, you know, we can look at, so this government has decided to take a practical stand, they are saying that we won't ban the industry, but we won't, we'll watch it and we'll control it very, very carefully, but आपको यह समझना चाहिए कि, regulation, innovation precedes regulation, regulation always comes after innovation, अगर आप, you know, किसी भी, you know, नया इंदस्ट्री को, you know, बहुत रगुलेट करते हैं, तो यह बहुलाट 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 करते हैं, तो you will not be able to accept, you will not be able to get the full potential of it, जैसे अगर आपने internet को 1998 में रगुलेट किया था तो would you, would we have reached this place, you know, 20, 22 years later, तो what is happening is that a lot, now, if the country is the world over a fighting for talent, and they see, अपलोग को मालुम है कि the crypto is, you know, cryptocurrency or this technology is the future of, is the future of financial internet, तो जो भी यह तो यह तो यह तो बहुलेट करेगा, that company can, that country can become a trend leader when it comes to financial center of the world, जैसे Singapore है, तो नाव दुबाइ इस अगुलेट करेगा, तो बहुलेट करेग or the financial, you know, Dubai wants to become the financial capital of the world, so it is trying to attract the best of talent, when it comes to programmers, when it comes to financial consultants, and crypto is the future of financial technology, which is why they are offering a lot of swaps, better regulations, जिसकी वज़े से अपर बहुलेट करेगा, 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 जिसकी कहते रहें कि इसमें जो टेरर फानाइसिंग को लेकर के जो दिक्कते हैं सरकार इसमें जो एक तरह से छुपा हुआ इन्वेस्टमेंट का तरीका है वो हमारे लिए दिक्कत है यह जो दुबई में अभी वर्चुल एसेट्स को रेगुलेट करने के लिए अथारिटी बनाई ह है उन लोगों ने भी ओविसली इन सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखा होगा हम क्या वहां से कुछ सीख सकते हैं या फिर वहां की कुछ सैलेंट पॉइंट्स आप शेयर कर सकते हैं जो अभी इंट्रोडीउस हुए दुबई में अच्छुली चीखने की बात करें तो दुनिया की नजर अभी इंडिया पर है विकास वे अथे हैं यह थे यह थे रिटेल पॉपलिशन फोर दिव इंडिया वेड ने के ओके अडिया बडिया व्याजिया जो जुट्टी एज तर्विस्टी इंडिया पर्शन पीज आते है रही बाद दुबाई की अगरम बात करें, सो जो आपका question है, उसके उपर में ये कहना चाहूंगा. For an example, दुरदर्शन पे अभी crypto का program आ रहा है, हजै जी. So, मेरा, किसी का favorite channel CNBC है. But, अभी ये time पे मैं यही program देखूंगा दुरदर्शन पे. So, Dubai में, it is happening a similar thing. So, world is coming to Dubai. Dubai is doing like such a way that everybody is from the world, they are coming to Dubai. Okay. There are a lot of events which are happening, informative events which are happening. There was a lot, there was Binance Week which has happened. The FinTech events happened over here. Okay. And everybody comes from the world to Dubai. That's why people are gathering in Dubai and they are collecting and exchanging the information. Okay. That is one point. जहां तक हम बात करते हैं, regulations की, हम एक वो दिशा में जा रहे हैं, because regulate करना बहुत जरूरी है. क्यूंकि हम वो इंडिस्ट्री में हैं, जहां पे वोलिटालिटी बहुत जादा है. But regulations आ रहा हैं, मतलब innovations प्रूव हो रहे हैं. It is only about that that maximum crowd, that is the young crowd. And as I said before as well that young crowd, lot of youngsters and not only youngsters, lot of people, they are just investing for gaining, that's all. Just as a part of gambling. So for awareness, the regulations are compulsory right now. Okay. We have to stop certain people because there are a lot of Ponzi schemes are also happening. They don't have... Yes, Rachel. You have to do it. समझना होगा कि crypto एक investment है, ये gambling नहीं हो. सरकार मिशायद इसी पर अभी काम कर रही है, कि इसको एक gambling की तरफ प्रमोट होने से बचाया जाए. लोग आकर्शित नहों केवल, फौरी तोर पर जो return हमें दिखाई देते हैं, कुछ मामलों में उनको देखते हुए. आतिश ठाणे से महरास्टा से महरासा जुड़ रहे है, नमस्कार आतिश. या नमस्कार, गुड़ाफून सर्व, गुड़ मौनिंग सर्व, गुड़ मौनिंग सर्व, सवाल करें. अगर वापस आते हैं, तो मेरे points as it is दिखेंगे, कि वो नहीं दिखेंगे. अगर अगर आज आप देखें तो टेरा लुना का जो फांडर है, दोन कौन उन्होंने एक रिवाइवल प्लान डाला है. Now, it all depends upon the project. अगर ये रिवाइवल प्लान सची में कुछ अच्छा दंदार है, कुछ वजन है इसमें, तो automatically, and there is some value behind it, it will start going up eventually over a period of time, depending on how good the revival plan is. And if it goes up, I don't think there should be an issue of relisting all these token on all major exchanges. It all depends upon the revival plan. अगर रिवाइवल प्लान ठीक होता है, there is more, you know, the token itself has inherent value, obviously most exchanges will start re-enlisting it. Okay. रुचिर, एक चीज़ और ये कि हम ये पहचाने कैसे, कि क्रिप्टो करेंसी अगर हमें investment पेक करना है, आपने कहा कि technology is backed होना चाहिए, इतने सारे, मेनन साब करना है कि experiments हो रहा है, regulation अगर नहीं है, So, Ajayji, the main points are, I am repeating every time, like, you should know what the crypto company, the currency, the bank, by which kind of projects, okay. When we are talking about projects, so, first of all, you should see this, first of all, you should understand what crypto is, like, like, years ago, if we talk about India, about the world, so, hundi, like, that was the main thing, like, so, crypto is like a digital hundi, fine. It is, वो एक medium है, आपका lane-dain करने एक, जब lane-dain करने का medium है, तो वो lane-dain करने का medium आपको existing ecosystem में use होना चाहिए, So, crypto, वो crypto में आप निवेश करिए, जो कि सबसे पहले आपके finance और ecosystem के, जो problems, fiat solve नहीं कर रहा है, शायद उसको crypto अगर कोई solution प्रोवाइड करने है, कोई currency, ठीक है, So, आप उसमें invest कर सकते हैं, सबसे पहले आपको यह चेक करना चाहिए, All the cryptos, they have the white paper, White paper में भी काफी सारी चीज़ें देखनी पढ़ती है, Because it's like a website, fine, like you, everybody makes a website, But हम यह भी जानते हैं, the hard fact is that like, Not only crypto, the other markets as well, people copy based the website, okay, So, white paper और website भी काफी सारी कापी हो रही है, So, we have to look into the integrity of the projects, Like, what projects are coming up with this particular crypto, Is it actually happening or not? I mean, it's happening in the right way, Because as Mananji rightly said, like, there are a lot of people say that, You know, that is the matter of the volatility, Because, people say, I will project for a fund, But actually that project is happening or not, Whether crypto is solving the real-time utility chain ecosystem problems or not, These are the two major things, People should understand the baseline, what is crypto first, What is blockchain? बहुत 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 धन्यवाद, I'm afraid, मैं पास वक्त इतना ही है, राजगोपाल मिनन साब आपका बहुत शुक्रिया, वक्त मुझे जादत नहीं दे रहा है, अलांकि ये दुनिया बहुत बढ़ी है, पर मैं सिर्फ एक अपील अपने दर्शनकों से करना चाहूँगा, सोशल मिडिया पर बहुत सारे स्टाफ, क्रिप्टो करेंसी को लेकर के भरे पड़े हैं, लेकिन उन पर जाने से पहले आपको बहुत सावधान रहना होगा, क्योंकि बहुत सारे लोग सिर्फ और सिर्फ आकरशित करने के लिए आपका इन्वेस्टमेंट अपने वीडियोज बना रहा है, सोशल मिडिया को एक दम एक तरह से फ्लड कर दिया है इस सब चीजों से, एक पब्लिक ब्राडकास्टर होने के नाते हमारी जिम्मदारी है, कि हम जेन्विन इन्फोर्मेशन को आप तक पहुंचाएं, और हमारी चोटी सी कोशिस इस कारक्रम के जरुए है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका वक्त निकालने के लिए इस खास कारक्रम में,